मैं दो चार दिन पहले कहीं बाहर एक प्रोग्राम था, वहां से निकल के तेलंगाना भवन जो हमारी पार्टी की हेड ऑफिस है बंजारा हिल्स में, वहां जा रहा था। रास्ते में वो सिटी सेंटर के पास सिग्नल पड़ गया तो वहीं पे रुक गए। इतने में एक ऑटो आ गया मेरे साइड में, मेरे दर, मेरे खिड़की के पास आ गया। ऑटो चलाने वाले भाई साहब सलाम करे, मैं भी सलाम बोला। शीशा नीचे करो बोले तो मैं शीशा नीचा कर लिया। बोले, मैं बोला क्या नाम है भाई? बोले महमूद, मेरा नाम महमूद है। बोला क्या हाल है, क्या बात है? आप बोले शीशा नीचा करो, मैं कर लिया। बोलो क्या बात है? तो बोले साहब बर्बाद हो गए हम लोग, आपकी हुकूमत जब से गई, आपकी सरकार जब से गई, बर्बाद हो गए। बोले, मैं बोला इतनी मुसीबत क्या आ गई भाई कि बर्बाद हो गए एक साल में? बोले नहीं साहब, पहले ही अच्छा था, ये माहौल ठीक नहीं लग रहा, अच्छी कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा साहब। बोले, तो मैं बोला क्या करेंगे फिर? तो उन्हें बोले कुछ करो साहब। मैं बोला क्या करूं भाई, एक वोट का सजा, एक गलत वोट का सजा, एक गलत फैसले का सजा पांच साल है, मैं क्या करूं? उन्होंने क्या बोले मालूम साहब, कोई तरकीब नहीं है क्या? कोई तरकीब नहीं है क्या? कुछ नहीं कर सकते क्या? मैं बोला मैं तो कुछ नहीं कर सकता भाई, पर अवाम में अगर गुस-, गुस्सा इतना ज्यादा आया, क्योंकि जो हथेली में जन्नत दिखा के कुछ भी बोल के चार सौ बीस वादे करके जो आज जुमले सुना सुना के आज गद्दी पे बैठ गए, उनको अगर हटाना है तो फिर एक बार जो तेलंगाना की जिद्दोजहद थी, चौदह साल जो केसीआर साहब चलाए, जो त-, त-, तहरीक जो चली, तब फिर एक बार अगर अवाम में इतना गुस्सा अगर आए और अवाम अगर रोड पे आ गया तो कुछ भी हो सकता, उससे ज्यादा मैं कुछ नहीं बोलूंगा। ये बात मैं उनको, उनको सुना दिया। मैं आज जब से कांग्रेस की दौर आई एक साल से आज क्या हो रहा है आप मेरे से बेहतर जानते हैं। मैं गया था किशन बाग, बहुत दूर परे कॉन्स्टिट्यूंसी में, हमारे बहन और भाई तेलंगाना भवन चल के आए, वहां से जो मूसा के इतराफ में, मूसा नदी के इतराफ में आके बोले भाई हमारे साथ नाइंसाफी हो रहा, पट्टा हमारे को हुकूमत दी, परमिशन हुकूमत दी, आज हमारे को बोल रही कब्जा करे बोल के हमारे को बोल रही, हमारे को हकालने की कोशिश कर रही, आप आओ हमारे यहां। अच्छा आप वहीं से आए, तो हम लोग गए वहां पे। देर रात को साढ़े नौ दस बजे हमारे बहनें और हमारे भाई काफी बड़े तादाद में बाहर निकले और हमारे साथ बस उनका बस एक ही बात कहना था, बोले कि साहब हम समझ गए कौन तेलंगाना के खिदमत करने वाले, तो कौन तेलंगाना के हिफाजत करने वाले हैं और कौन तेलंगाना के दोस्त हैं, हम समझ गए भाई, हम आपके साथ रहेंगे, आगे चल के भी आप हिम्मत से लड़िए। इसलिए चाहे वो मूसा और हाइड्रा के बारे में हो, चाहे वो कोडंगल में जो आजकल एक जंग छेड़ी इस बेवकूफ सरकार ने उसके बारे में हो, चाहे कोई और मसाइल के बारे में हो, पिछले एक साल में, पिछले एक साल में हमने पूरी तरह से कांग्रेस पार्टी का जो चार सौ बीस वादे, छह गारंटी और हथेली में जो जन्नत दिखा के हर कुछ बोल, हर, हर कुछ चीज वादा करके, हर चीज वादा करके जो वोट लिया, उसके बारे में एक साल से चाहे कितने धक्का हमारे को मारने की कोशिश करे, फिर भी हम हटे नहीं, लड़ते रहे। आपसे एक वादा है और एक बात भी मैं आपको सोचने के लिए मजबूर करना चाहता हूं। आप एक मिनट के लिए इत्मीनान से सोचिए कि हो क्या रहा है आज तेलंगाना में। हाइड्रा की जब बुलडोजर की राज जब यहां पे शुरू हो गई, गरीबों गरीबों के घर पे, गरीबों के झोपड़पट्टी पे जब बुलडोजर आ गई, तो हम लोग उसका मुखालिफत कर रहे थे। पर कौन उसकी सपोर्ट कर रहे थे, कौन उसकी रेवंत रेड्डी की ताउन कर रहे थे, ताउन कर रहे थे? बीजेपी। बीजेपी के एमपी रघुनंदन, बीजेपी के एमपी अरविंद और बीजेपी के बाकी मिनिस्टर बंडी संजय रेवंत रेड्डी के तरफदारी में लगे। अब अब एक अजब प्रेम की गजब कहानी चल रही यहां पे, अजब प्रेम की गजब कहानी चल रही तेलंगाना में। आप देखिए एक मिनट, आप सोचिए एक मिनट। राहुल गांधी, राहुल बाबा बेचारे वो ज्यादा जानते नहीं है, जो भी आए जहां भी आए कुछ लिख दिए उनके लिए, बस वो पढ़ के निकल जाते उन्होंने उन्होंने लीडर नहीं है, रीडर है, पढ़ के निकल जाते। बेचारे आए थे तेलंगाना में भी, कुछ भी बोल के निकल गए, पर आज उनके पीठ पीछे क्या हो रहा है एक मिनट के लिए आप सोचिए। राहुल बाबा दिल्ली में तकरीर देते, क्या बोलते उन्होंने? अदानी चोर है, अदानी फ्रॉड है बोल के राहुल बाबा चीखते चिल्लाते गला फाड़ फाड़ के बोलने लगते वहां पे। पर यहां पे रेवंत रेड्डी क्या कर रहे? वही अदानी जिसको राहुल चोर बोलते, राहुल फ्रॉड बोलते, उसके गले पड़ते इनो, नहीं नहीं भाई, रा, नो अदानी फ्रॉड नहीं है, हमारे फ्रेंड है बोल के उनको गले लगा लेते। राहुल बाबा ऊपर दिल्ली में बोलते रहते चौकीदार चोर है। रेवंत बाबा क्या कर रहे हैं यहां पे? नहीं नहीं नहीं, चौकीदार चोर नहीं है, चौकीदार हमारे बड़े भाई है। राहुल बाबा ऊपर वहां दिल्ली में बोलते गुजरात मॉडल बेकार है, सब गोलमाल है। रेवंत बाबा क्या बोल रहे हैं यहां पे? नहीं नहीं, गुजरात मॉडल शानदार है, मेरे को भी वही रास्ते पे चलना है। आप देखिएगा एक मिनट, राहुल बाबा चीखते चिल्लाते काफी हैं, जहां बुलडोजर चलती उत्तर प्रदेश में राहुल काफी शोर मचाते, पर यहां कहीं को नहीं आ रहे बहादुरपुरा, यहां कहीं को नहीं आ रहे हमारे हैदराबाद में जहां आज बुलडोजर की राज चल रही। आप एक मिनट के लिए सोचिए, क्या तेलंगाना के गरीब गरीब नहीं है? तेलंगाना की अवाम अवाम नहीं है? हम क्या हिंदुस्तान के हिस्सा नहीं है? आप हिंदुस्तान के लीडर ऑफ ऑपोजिशन नहीं है क्या? जहां कहीं भी कांग्रेस है वहां पे बुलडोजर सही है, और जहां कहीं भी कांग्रेस नहीं है वहां बुलडोजर नहीं चलना है, ये कहां की रीत है? और जहां कहीं भी कांग्रेस है हुकूमत, वहां अदानी अच्छा है, और जहां कहीं भी बीजेपी है और या कोई और है तो अदानी अच्छा नहीं है। ये क्या तरीका है? ये क्या दोगलापन है? क्या डबल स्टैंडर्ड है? इस बारे में भी सोचिए। और बाकी हमारे भाइयों से बहनों से भी आप बात करिए, कन्विंस करिए, उनको समझाइए कि आज तेलंगाना में जो एक अजब प्रेम की गजब कहानी आपको देखने को मिल रही, ये बस तेलंगाना के हद तक सीमित नहीं है। आज दोनों मिले हुए हैं, दोनों आज एक लौती आवाज तेलंगाना की जो है उसको दबाने की, उसको खत्म करने की साजिश दोनों मिलकर कर रहे हैं। आप देखिए बंडी संजय क्या बोलते, भाई अपने को आपस में नहीं लड़ना है, कांग्रेस और बीजेपी को पहले इनको खत्म करो, पहले इनको खत्म करो, इनको इनका कत्ल करो, अगर जरूरत पड़ा पॉलिटिकली सियासी कत्ल करो, फिर बाद में आपस में लड़ लेंगे। ये आज उन दोनों का तरीका है, उन दोनों का स्ट्रैटेजी है। मैं आप भाइयों से बहनों से एक ही रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, आज जो आदमी भूख हड़ताल पे बैठे, जो आदमी अपने जान तक कुर्बान करने के लिए तैयार थे तेलंगाना रियासत के वास्ते, आज उन पे आप विश्वास करेंगे, उन पे यकीन करेंगे, या ये जो आज आके बैठ गए हमारे तेलंगाना में गलियों में तो बोलते अड्डी मार गुड्डी देब्बा बोल के, ऐसे ही तुक्का लग गया, तुक्का लग गया, इन्हों आके बैठ गए, अब कुछ भी कर रहे हैं, एक एक साल से मनमानी चल रहा है इनका। इसीलिए मैं कहना चाहता हूं, आज किस पे आप भरोसा करेंगे, किसकी बातों पे यकीन करेंगे, मैं आप ही को छोड़ता हूं। बस इतने ही कहते हुए, जो ख्वाब सुनहरा तेलंगाना का केसीआर साहब ने पूरे तेलंगाना आवाम को दिखाया, वो करीब करीब हो ही जा रहा था, इतने में हमारी हुकूमत निकल गई। पर उसको अगर उस सुनहरा तेलंगाना ख्वाब को अगर मुकम्मल करना है तो सिर्फ और सिर्फ केसीआर साहब से और बीआरएस से ये काम हो सकता है। बस इतने ही कहते हुए मैं आप तमाम भाइयों से और जितने भी शेर शायर है, जितने भी हमारे मुशायरे में आज पार्टिसिपेट करने वाले हमारे अलग अलग जगह से आने वाले हमारे शायर हैं, उन सबका भी मैं शुक्रिया अदा करता हूं। और जहां पे जितने भी हमारे भाई बहन और मीडिया वाले आए, आप सबका भी मैं शुक्रिया अदा करते हुए जय तेलंगाना।
केटीआर साहब के नाम एक बेहतरीन शेर, हमको तुम बरखा न समझो आग के शोले हैं हम। केटीआर साहब के लिए ये, हमको तुम बरखा न समझो आग के शोले हैं हम, ये तो शराफत है हमारी।